देश में कोरोना वाइरस की रोक्ताम के लिए जारे लोगडाउन में आर्थिक गतिवीद्यों को तेज करने और लोगडाउन 4.0 के एलान से पहले प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को हिंदूस्तान की इतियास में सबसे बड़े आर्थिक पेकेज की गोशना क ये इस आर्थिक पेकेज के जड़िये उन्हें समाझ के हर वर्ग को कुछ न कुछ देने का प्रयास किया हैं इसमें चाहे उध्योग जगत से जुड़े लोग हो या प्रवासी मजदूर कुटीर उध्योग के उध्यमी हो या फिर अधिक टेक्स बरने वाले मध्यम वर्ग कियो नहो हर किसी को आत्म निर्वर भारत निर्मान के तहत सरकार ने कुछ न कुछ देने का प्रयास किया है इसके लिए प्रदान मंत्री मोधी ने हिंदूस्तान के इतियास में अब तक के सबसे बड़े 20 लाग करोड रुपए के आर्थिक पेकेज का एलान किया है मंगलवार कि शाम आठ बजे राष्ट के नाम संबोधन में प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कोरोना संकट के भारत के आत्म निर्वर बनाने के लिए सकल गरेलू उत्पाद यानि जीडीपी के करीब 10 फिसदी यानि 20 लाग करोड रुपए के पेकेज का एलान करते हुए कहा कि को प्रदान मंत्री मोधी ने कहा कि यह आर्थिक पेकेज 20 लाग करोड रुपए का है यह पेकेज भारत की जीडीपी का करीब करीब 10 फिसदी है कोरोना वाइरस की वजह से तबाह हुए दुनिया के कई देशों ने बारत की तरह ही अपने देश की अर्थव्योस्ता को पट्र की गोशना की है दुनिया के सबसे ताकतवर देश अमेरिका ने अपनी कुल जीडीपी के 13 प्रतिशत बाग का आर्थिक प्रोचान पेकेज दिया है यूरोपिय देश स्वीडन ने अपनी कुल जीडीपी के 12 प्रतिशत बाग को प्रोचान पेकेज के रूप में गोशित कि इस सुची में चोते नंबर पर हमारा देश बारत है जिसमें बारत की कुल GDP के 10 प्रतिशत बाग को आर्थिक प्रोथांद पेकेज की रूप में मंजूरी दी गई है इसके अतिरिक्त यूरोपिय देश फ्रांस ने अपने कुल GDP के 9.3 प्रतिशत इस्से को कोरोना संकट के बीच आर्थिक गतिविद्यों को बढ़ाने में खर्च करने का फैसला लिया है इसके अलावा कोरोना वाइरस की मार जेल रहे एक और यूरोपिय देश इस्पेन द्वारा भी अपनी कुल GDP का 7.3 प्रतिशत इस्सा आर्थिक गतिविद्यों में लगाने का फैसला लिया गया है यूरोप में कोरोना वाइरस की सबसे ज़्यादा मार जेलने वाले देश इटली द्वारा भी अपनी अर्थ व्योस्ता को पटरी पर लाने के लिए अपने देश की कुल GDP का 5.7 प्रतिशत इस्सा उप्यों करने का फैसला लिया गया है इसी प्रकार ब्रिटेन द्वारा भी अपनी कुल GDP के 5.7 प्रतिशत इस्से को कोरोना संकट से प्रभावित अर्थ व्योस्ता में जान फुकने के लिए मंजूर किया गया है इसके अलावा कोरोनावाईरस के जण में स्थल देश चीन द्वारा भी अपने देश की अर्थ व्योस्ता को रफ्तार देने के लिए अपनी कुल GDP के 3.8 प्रतिशत हिस्से की गोशना की गई है इसके अलावा दक्षिन कोरिया द्वारा भी अपने देश की जीडिपी के 2.2 प्रतिशत हिस्से को आर्थिक अर्थ व्योस्ता में गति लाने के लिए उप्योप करने की गोशना की गई है